नेपाल को इतिहांस को बारे में पड़दा आखेरी हामीले हम मेरो वीडियो मा दीएको अनुसार पड़नों हो भने पक्कोई तावेले एकदम माईन माँ बस छो तीरगेकाल को लागी नेपाल को इतिहांस को बारे माँ सोधने गरीन छो ते इसको बारे माँ मेले एकदम स्वाटी ग्रूप माँ एसरी पड़दा खेदी माईन माँ ठ्यक के याद रहांचे दिरकाल समत्यों हिसाब ले मुले यहां कोलेक्शन गरे रह समेटे रह तप इहरे समग से लिया एकचु इदी वीडियो मन परे तप इले चैनल ले सेब्सक्राइब गरना ना महलना होला तथा लाग रस्यर गरना ना महलना होला तो लागवा आजको बिशेवस्तु तरपाल को इतिहांस को बारे माँ पड़दा खे गोपाल बंस अले सर्व पर्थम नेपल मा सासन गरेगा थिए गोपाल बंस का पर्थम राजा बने का भुक्त मान हुन बने इतिहांस कार राइट्स का अनुसार यहनी कि राइट्स बने इतिहांस कार ले जुन इतिहांस कार राइट्स का अनुसार आर्जना राजा बनेगा कि पांसे एकाइस बर्चानहे भरकाइगाथि थीए गोपाल सकावन्तिमडा एकस गुपत हूनद केन्षान्त गोपाल एकसफ गल्च केन्डर peanut मतल फिर तो अगर t our नेपाल को सब वंधा पुरानों बंच अवली ममनेगो गोपाल बंच आवली रहिको सब र गोपाल वन्श का वन्शा वली राजा जयस्तिती मल्ले तेहर परियेका हुई तेश्ताइ गाय पालाग भनेरा चिनने आर्थात गोपाल वन्शी हरू गाय पालने गर्द थे तेश्ताइ किराथी राजा हरू भोमी गुप्ता, जय गुप्ता, धार्मा गुप्ता, हर्षा गुप्ता, भीमा गुप्ता, विष्णु गुप्ता रहे का छाम ग्वपाल बन्च पछी नेपल महार को सासन गर्दे राजा भने को अहिर बन्ची हुन अब यो अहिर बंची को बारे मां हमें यहां जानकारी लीने छो गपाल बंच पछी ने बल मां सासन गरे का अहिर बंची हुन भने अहिर बंच का पर्थम राजा पर्थम राजा भनाले पर्थम राजा बोर सिंग हुन भने अंतिम राजा भोवन सिंग हुन शरी हामिले ठ्यक के यादगरे पछी यादभयाल चा ओहिर बंच का पर्थम राजा भने का बर्शिंग हुन बने अंतिम राजा भने का भो बंची अब इन हरूले सासन कती अबदी समझगरे का थी सासन अबदी भने को 111 वर्च भने रामिले बुझन परदा चा राजा को संख्या तीन जना इति हांचकार कर पेट्रिक का अनुसाथ ओहिर बंची तीन जना राजा हरूले राज्य गरे का थी है 파ाइस सासन आब दीयाने के यहनि हरूले राज्य गर आको totally 11 वर्च भने को समहीब परदा चा तेस्त्य आखिर भने को औहिर को क अरुकर बंग भने को भैशी हुने गषओ तेसले आखिर भन्ची हरूले भैशी पालक भने राज य्टिने गवर्दा भाल वंचि भने गय पालक न बने उहीर वने महिष भने है और वो olhar महिषी यहां पनीchen को humanos in a.f अरकuk को समाहां महिषी ले कमई पणी यहां अरृषी राझ भने महिषपाल्वण्ण भॉभनी यहां अब महिस पाल वनछी राज अहरु को बारे माँ ठेकने हैं तां मैंको तीन जना रहेगा छन राजा अहरु ते राजा हरु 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 बुझे लास थेंग रहे में तैंसी सैरा अहरा आम्मी्हेर खांना ठधेच पंधहों, मनेदा हमिले बुजनू परता exempt च् Mulan वह रवाल वियरेश्वर बन्सी पचे से रेकने उधाताती तकर हगो जानकारी ली नों गई रांखी को जो पर्थम राजा यलम्बर हुन अन्ती म्रॉजा को गोस्त रहा है किराती पर्थम राजा बने को गोस्ती हुन तेस्ते राजा को संख्या जमा 29 गोस्त रुठा ईक उरा पुष्टी गर्ने वने को राइट्स हुन, राइट्स वने को इति हास कार। मने एलसा नेपाल को इति हास को भारे मेशन खोजविजगरते जाधा, किराती 99 जना उगां राजाले राज्य गरेका वनेड़ पतालायाया का। तेस्त है, अब किराती हरुको सासनामदी भने को ठ्यक कई, अब यो भन्दा आगाडी भने को त्यों तवेको, यो भन्दा आगाडी ठ्यक कई, महिस पाल, हैना अर्थात, अहिर बंशी राज हरुले कती बर्च राजे गरेगा थिये बने, 111 बर्च है, अब एल्लाई ध्यान अब दिनों मात्र येसमा ओईत थफेको चैने की, 1118 बर्च याने की, 1118 बर्च याने की, 1118 बर्च तीरपल एक राठ, सासनामदी भने को यतियो भने ठ्यक के यादगरना सहिल चैने, अर्को भने को येसमा के चा बने, सिवर अर्चुन भीचको युद्ध, कुन राजा अर्को लगः चैने, सासनाम भुते छैने, सम्जी भुद्ध अचो ने पलाये को थियो ऺत्यको तुछ घ्चपाने, शांतों लगःति राजा हुमती को पलामा है, हुमती को पलामा, Śीर अर्चुन भीच। युद्ध भोगो थिए। है। एंख ही। ठेचित हुए गोतम बुद्ध को आगमान केसाभननामा भोगोगो स्वधाकिया। संतों किराथीराजास जितेदास्ति को भोगोगोगोने। सम्जीनु परदाओ। सम्राठ अशोग नेपल आएको थिए। तरह कसको पाला मां अस्तूंगो का पाला मां मुनीर हमीले फ्याक्ता याद गरनु पर छा तेस्तख़ें यालंबर को पूर्ण कदको साली कहा रहेगे और श्वद्दाकिरी संखुआ सवा जिला मां रहेगे और संजीनु पर छा अब किराद बंज पच्छी नेपल मा राजगर्ने चंथो राजा भने को लिछवी बंज सुआ हम वो ये इसको बारेमा हमी जानकारी लीना गहिरा किका चुँआ अब लिश्वी बंशी राजा हरुको शासन व्यवस्ता शुरू इसात पुरुवत तीन साइतीर बहय को थियो बने रहामिले बुझनु पर्दाचा इनी हरुको सासन अब्दी करीब आठ से बर्शा चले को थियो कि राथ लिश्वी बंशका पर्थम राजा बने को जईदे पर्थम होन बने नेपाल मा इनी हरुको आवाग मन भारत को बैशाली बाड़ा भयको बने रहामिले बुझनु पर्दाचा पर्थम राजा जईदेव पर्थम होन नेपाल मा आगवन भारत को बईशाली वार्डवाय को भनी दा हम दे बुझनपर्दा छो अब मान्देव राजा वारे केही जानकारी बिना को इडाखे के छो मान्देव राजा को सासन काल तपई को बिक्रम संबत 521 देखी 522 समय इंगले सासन गरे का ठिये मान्देव राजा का छोरा को नाम सोद्दा खेरी मही देव होन रभावु गोना धर्म देव होन भने राइनले बुझनपर्दा छो तेस्ताई अन्सु बार्मा वारे केही जानकारी दिना को इडाखे के छो नेपाल मां अंशु बार्मा ले पनी शासन गरेगा ठीए अब अंशु बार्मा को शासन काल वने को बीकरम संबद 6 बोई शठी देखिए 6 और 6 शम्मा अर्थाथ सोरव और सिंदे नेपाल मां शासन गरेगा ठीए नेपाल को इतिहास मा आदार्स सासक भनेर सोद्धा केरी कल्लाई बंदा से बंदा केरी अंशु बर्मा को भारे मा इयादाई गोडियान अंशु बर्मा लाई सम्झीनु पर्दाचा थेस्ते महा सामन्त कहला भीमान पशु पती पदानु ग्रिहित पद्विधारन गर्ने राजा को इन बंदा केरी अंशु बर्मा सम्झीनु पर्दाचा याँ अंशु बर्मा उनु पर्दाचा थेस्ते अब अंशु बर्मा कुन बंश का थिया अंशु बर्मा कुन बंश का थिया अंशु बर्मा कुन बंश का थिया अंशु बर्मा ठकूरी बंश का थिया अंशु बर्मा को बहिनी को नाम भाग देवी अन्सु बर्मा ले हिंदू रो बोध दोवे धर्म मानने गर्द थे रो अन्सु बर्मा ले बोधी प्रुको अवतार भने रो पनीने मानीने गरी इथे तेस्ते अन्सु बर्मा का छोड़ी को हुन बंदा के रिविर कुटी यह लाई हरित तरा को उपनामले पनी चिन्य गर्दा छो तेस्ते अंसु बर्मा को पाला मा याने कि इनका पाला मा भारत को सम्राट भारत मा हर्स बर्धन ले सासन गर्दा थियो बने यहां मिश्ट्रेक भवयता छा सरंचंग सरंचंग गंपो बने रख उजनु पर्दा छा सरंचंग गंपो ले चिन्मा सासन गर्दा थियो सरंचंग सरंचंग गंपो ले सासन गर्दा थि तेस्ते अंसु बर्मा पचि राजगदी मा आशिन होने आर्था राजगदी लीनें बेखती कोहन बंदा खेरी उदेगे भने रहामीले समझीनों पर्दचर अब अंसु बर्मापची राजा नौरेंद्र देव को बारे मां केही जानकारी दीनां कोही राखे कुछ हो राजा नौरेंद्र देव को सासन अब्धी बिक्राम संबद साथ से दुई देखिली रहा साथ से छती समय इनले सासन गडे का थिये लिश्वी कालीन आकास को पूर्न चंद्र बंदा खेरी हामिले जट्टे राजा नौरेंद्र देवले संजीनों पर्दचर त्यस्तै पन रप पुरान मुद्रा यहने कि पन रप पुरान नामग मुद्रा खले चलाया का हुन भंदा खेरी राजा नरिंद दिभले चलाया का हुन भने रा हमेले समझीनु पर्दा चा अब एक पन बराबर हीन है एक पुरान बराबर सोलपपन हुने करदा चा तेस्ते महाराज धिराज को परम भाटारग को पद्विधार्ण करने कोहन बंदा केरी नरिंद दिभले समझीनु पर्दा चा और को लिच्छबी कालमा धान चामल ग्यू तेल रदूद नापन पर्योग हुने एकाईले मानी का नरेंद्र दिभले समझीनु पर्दा चा तेस्ते मानी का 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 नरेंद्र दिभले समझीनु पर्दा च तेस्ताई तेस्ताई शिकाली जात्रा तेस्ताई शिकाली जात्रा कहां परचली इचन सद्धाकेरी खोकाना को नेवार समुदाई में भनेदा चम्जीनों परदाच अरको बईरागी जात्रा कहां परचली इचन बने रश्वदाकेरी हमिले जुम्ला समझीनों परदाच